हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों ये एक बाजार की दिग्गज कंपनी है, बाजार का ये एक दिग्गज Stock है। लगभग लगभग दोस्तों ये 90% इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो में होता है, क्योंकि दोस्तों इसकी इंडस्ट्री का ये खाली एक ही Stock market में लिस्टेड है, ठीक है। और Stock का शेयर का प्राइस आप देख सकते हैं कितना है, 1131 रुपये, ठीक है। इसका 52 बिक का है ये दोस्तों 1734 रुपये। और उसके साथ ही आप अगर इसका रिटर्न ऑन पैटर्न देखेंगे लास्ट एक साल का, तो गिरावट दिख रही है 19% की, ठीक है। और ओवरऑल का अगर मैं परफॉर्मेंस दिखाता हूं तो कंपनी मार्केट में 2017 से आई है और बहुत अच्छा रिटर्न अपने शेयर होल्डर को दे रही है। और ये कंपनी दोस्तों बहुत अच्छी है, फंडामेंटल कंडीशन भी बहुत अच्छी है। लेकिन दोस्तों क्या करें, इसने Q1 के नंबर बिल्कुल भी अच्छे शो नहीं किए, तो इसके साथ हो सकता है कि मार्केट दोस्तों गिरावट के साथ कल इसका welcome करे। मतलब कल ये Stock गिरावट का मतलब एक कारण अगर पूछें कि कल अगर Stock में गिरावट होती है तो दोस्तों Q1 के नंबर ही हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि कंपनी के Q1 के नंबर किस प्रकार से आए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कंसोलिडेटेड वाला नंबर आपको देखने को मिलेगा, वैल्यूएशन लेक में है, ठीक है। पोर्शन बता देता हूँ, ये दोस्तों जून 21 है, ये मार्च 22, ये जून 22 अभी का, ठीक है। तो टोटल इनकम अगर इस क्यू में हम देखें तो कंपनी का कितना हुआ है, तो 14,630 का, ठीक है। मार्च में कितना हुआ था, 14,802 का, और जून 21 में कितना हुआ था दोस्तों, राउंड फिगर में आप इसको 13,000 पकड़ सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे टोटल इनकम में तो जंप है, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस में दोस्तों जो टोटल इनकम है उसमें गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो ये सिग्नल बिल्कुल भी सही नहीं है दोस्तों शेयर होल्डर के लिए, ठीक है। और ये कंपनी ने पहले अपने शेयर होल्डर को बोनस भी दे चुकी है, ठीक है। उसके साथ ही खर्चा देख लेते हैं, तो खर्चा दोस्तों इस क्यू में कितना हुआ है, 6,881 का। ये टोटल इनकम है, ये टोटल खर्चा है। और मार्च में कितना हुआ था दोस्तों, टोटल इनकम ये था और खर्चा ये था 4,946 का, ठीक है। और उसके साथ ही जून 21 की बात करता हूँ तो ये टोटल इनकम, ये टोटल खर्चा 4,519 का। तो खर्चा दोस्तों सबसे बड़ी बात ये है कि खर्चा जो है, ठीक है, वो दोस्तों क्यू ऑन क्यू बेसिस पे बड़ा है। आप देख सकते हैं टोटल इनकम नहीं बढ़ी लेकिन खर्चा बढ़ गया, ठीक है। तो ये परेशानी का कारण देखने को मिल रहा है। और सबसे ज़्यादा पैसा कंपनी ने कहाँ पर खर्च किया दोस्तों, एम्प्लॉय बेनिफिशियल पे, मतलब एम्प्लॉय को बेनिफिट देने में 2,590 का खर्च किया है, ठीक है। अगर इसको करोड़ में कन्वर्ट करें तो लगभग 25 करोड़ के आसपास, जो कि लास्ट क्यू में मतलब मार्च में 13 करोड़ का यहाँ पर दोस्तों खर्च हुआ था, ठीक है। और जून 21 में 11 करोड़ का खर्च हुआ था। तो वहाँ पर दोस्तों जो एम्प्लॉय बेनिफिशियल हम बोलते हैं, ठीक है, उसमें काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च हुआ, जिसके कारण दोस्तों कंपनी ने खर्चा बढ़ा लिया है। आप देख सकते हैं टोटल इनकम बढ़ी नहीं है Q on Q basis पे, लेकिन खर्चा बढ़ गया है। ये बिल्कुल भी दोस्तों हमें अच्छा नहीं देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही कंपनी के हाथ में पैसा बचा है 7,748 का, मार्च में बचा था 9,855 का और जून 21 में बचा था 8,459 का। तो अब यहाँ पर आके दोस्तों पूरा पिक्चर जो है वो क्लियर हो चुका है कि दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, Q on Q basis पे कंपनी के नंबर में काफ़ी बड़ी हमें गिरावट देखने को मिल रही है। मतलब दोस्तों शेयर होल्डर को यहाँ पर निराशा हाथ लगी है। इसके साथ ही नेट प्रॉफिट की भी अगर मैं बात करता हूँ तो नेट प्रॉफिट जो बचा है कट पीट के टैक्स देने के बाद वो बचा है दोस्तों 5,761 का। अगर मैं इसको करोड़ में कन्वर्ट करता हूं तो लगभग 57 करोड़ का प्रॉफिट निकाला है इस क्यू में इस कंपनी ने। मार्च में था दोस्तों 78 करोड़ का प्रॉफिट, कितना 78 करोड़ का, और जून 21 में था लगभग दोस्तों 63 करोड़ का प्रॉफिट। तो आप देख सकते हैं हर तरफ से कंपनी का जो रिजल्ट है दोस्तों वो बेकार हमें देखने को मिल रहा है। और यही चीज़ दोस्तों कल मार्केट को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी और शेयर होल्डर को दोस्तों कल Stock में काफ़ी बड़ी गिरावट होते देखने को मिल सकती है। मतलब दोस्तों परेशानी ही परेशानी देखने को मिल रही है। इसके साथ ही EPS पे भी अगर हम नज़र डालें कि कंपनी का EPS कैसा देखने को हमें मिल रहा है तो EPS में भी गिरावट है। आप देख सकते हैं जून 21 में 6 रुपये 11 पैसे का EPS था, ठीक है। मार्च में दोस्तों 7 रुपये 43 पैसे का था और अभी 5 रुपये 53 पैसे का ये EPS हमें देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ये नंबर बिल्कुल भी अच्छे नहीं देखने को हमें मिल रहे हैं। सभी तरफ से दोस्तों काफ़ी बेकार परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है इस कंपनी का। सेगमेंट वाइज परफॉर्मेंस हम देख लेते हैं तो सेगमेंट वाइज में आप देख सकते हैं कि कंपनी दोस्तों डिपॉजिटरी सेगमेंट में काम करती है। अब ये नाम सुन के आपको पता चल गया होगा कि कंपनी किस इंडस्ट्री में काम करती है। उस इंडस्ट्री में दोस्तों कंपनी ने जो डिपॉजिटरी वाला काम है उसमें 11,175 का टोटल इनकम किया है। मार्च में दोस्तों 10,000 का इनकम था और जून में लगभग 8,800 का था। तो डिपॉजिटरी वाला जो सिस्टम है वो बड़ा है, लेकिन दोस्तों जो डाटा एंट्री एंड स्टोरेज वाला जो सिस्टम है वहाँ पर कंपनी को घाटा हुआ है, जो बिल्कुल भी सही नहीं देखने को मिल रहा है। इसके कारण ही दोस्तों कंपनी का जो टोटल इनकम है, ठीक है, वो कम होते देखने को मिला है, ठीक है। साथ में एम्प्लॉय का जो बेनिफिशियल है वो भी बढ़ते हमें देखने को मिला है, ठीक है। मतलब जो चीज़ नहीं होना था वही इस कंपनी के अंदर हुआ है। और इस कंपनी का नाम क्या है? इस कंपनी का नाम है दोस्तों Central Depository Service India Limited, जिसे हम दोस्तों CDSL के नाम से जानते हैं। और दोस्तों ये डिपॉजिटरी सेगमेंट की, ठीक है, डिपॉजिटरी सेगमेंट की ये खाली एक ही कंपनी हमें लिस्टेड होते देखने को मिलती है, ठीक है, जिसे हम CDSL बोलते हैं। दूसरी कंपनी है दोस्तों NSE, ठीक है।
जो कि दोस्तों NSDSL पे क्या है, लिस्टेड है, ठीक है, NSDSL पे। और ये company central depository service India limited, ठीक है, जिसे हम CDSL बोलते हैं, जो कि डीमेट अकाउंट का ही दोस्तों क्या करती है, फ़ायदा लेती है। जितने ज़्यादा डीमेट अकाउंट ओपन होंगे इस कंपनी को उतना फ़ायदा होगा। लेकिन दोस्तों अभी कुछ समय से क्या हो रहा है, डीमेट अकाउंट का जो चार्ट है वो गिरता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों पेंडेमिक में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टर दोस्तों मार्केट में आए थे, काफ़ी ज़्यादा डीमेट अकाउंट ओपन हुए थे, काफ़ी ज़्यादा मार्केट में इन्वेस्टमेंट हुआ था। लेकिन दोस्तों इनमें से कोई इन्वेस्टर ऐसा था जो मार्केट में इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करना चाहता था, लेकिन फिर भी कर लिया, ठीक है। लेकिन अब वो क्या कर रहा है, अब वो उसी डीमेट अकाउंट को क्लोज करते जा रहा है, तो उस प्रकार से भी चार्ट में गिरावट आ रही है। साथ में देखेंगे तो डीमेट अकाउंट का जो सेल्स है वो भी दोस्तों कम हो चुका है, मतलब डीमेट अकाउंट जो ओपन होने की कंडीशन है वो भी पूरी तरीके से कम हो चुकी है, जो बिल्कुल भी दोस्तों इस कंपनी के लिए सही सिग्नल नहीं है, ठीक है। छोटा सा और फंडामेंटल कंडीशन इस कंपनी का हम देखते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं CDSL, ठीक है। CDSL अगर मैं बात करता हूँ तो खाली NSE पे लिस्टेड आपको मिलेगी कंपनी, और कंपनी 11,777 करोड़ की देखने को मिल रही है। कल अगर Stock में भारी भरकम गिरावट होगी तो ये दोस्तों जो मार्केट कैप है वो कम होते देखने को मिलेगा। पी अर्निंग रेशियो देखेंगे 38.6 का है, रिटर्न ऑन एम्प्लॉय 41.9 का, रिटर्न ऑन इक्विटी 31.6 का, फेस वैल्यू कंपनी का बहुत अच्छा है 10 रुपये का, और डिविडेंड यील्ड भी 80 पैसे का समथिंग का हमें देखने को मिल रहा है परसेंटेज में। इसके साथ ही देखते हैं कंपनी दोस्तों ऑलमोस्ट डेट फ्री हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। साथ में कंपनी का बाकी क्वार्टरली अर्निंग अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं कि मार्च 21 जहां पर पेंडेमिक था वहां पर कंपनी का सेल्स 103 करोड़ का हुआ था। दिसंबर 21 यहाँ पर भर भर के पेंडेमिक था, ठीक है, आप देख सकते हैं। उसके साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कंपनी का जो सेल्स है जून में अच्छा तो हुआ है लगभग 140 करोड़ का, लेकिन रेवेन्यू बिल्कुल भी अच्छा नहीं निकला है। नहीं तो लास्ट 3 से 4 क्यू आप देख सकते हैं कि कंपनी का रेवेन्यू कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा था, लेकिन दोस्तों इस क्यू में कंपनी का परफॉर्मेंस गिर चुका है। अगर आप सालाना तौर का परफॉर्मेंस भी आप देखेंगे तो कंपनी ने मार्च 2011 पूरे साल भर में 94 करोड़ की सेल्स की थी, लेकिन आज वही सेल्स दोस्तों 551 करोड़ के आसपास आ चुकी है। मतलब सालाना तौर पे कंपनी का परफॉर्मेंस बढ़ रहा है, लेकिन Q on Q basis पे निराशा हाथ लग रही है। अब प्रॉफिट भी आप देख सकते हैं पूरे साल भर में मार्च 2022 में पूरे साल भर में 311 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने निकाला था, ठीक है। उसके साथ ही दोस्तों आप अगर देखेंगे कंपनी का परसेंटेज बाइज परफॉर्मेंस तो सेल्स का जो ग्रोथ है वो 45% के हिसाब से बढ़ रहा है। कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ दोस्तों अभी की कंडीशन में 40% के हिसाब से बढ़ रहा है। और इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखते हैं अपडेट है कि नहीं, अपडेट नहीं है दोस्तों इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न, ठीक है। तो देखा जाए दोस्तों तो CDSL company तो बहुत अच्छी है लॉन्ग टर्म के लिए। देखिए पेंडेमिक में काफ़ी ज़्यादा ही डीमेट अकाउंट ओपन हो चुके थे, ठीक है, जिसके कारण ये कंपनियां ज़्यादा सुर्खियों में आ गई थी। लेकिन दोस्तों डीमेट अकाउंट ओपन होंगे लेकिन एकदम लिमिटेड होंगे। अभी हमारे देश में करीबन 2-4% जनसंख्या क्या कर रही है, मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर रही है, ठीक है। ये बढ़ेगी, ये 10-15, ये 10% भी होगी, ये 15% भी होगी, ये 25% भी होगी। तो डीमेट अकाउंट ओपन होंगे लेकिन दोस्तों धीरे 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 करके ओपन होंगे, ठीक है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। लेकिन जो अग्रेसिव तरीके से इन 2 साल में, पेंडेमिक में 2 साल में जो अग्रेसिव तरीके से डीमेट अकाउंट ओपन हुए थे, जो व्यक्ति डीमेट अकाउंट ओपन नहीं करना चाह रहा था, मार्केट में नहीं इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा था, उसने भी ज़बरदस्ती किया। क्यों? क्योंकि दोस्तों गवर्नमेंट ने एफडी का रिटर्न जो है वो पूरी तरीके से कम कर दिया था, लेकिन मार्केट दोस्तों बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा था, मार्केट बहुत अच्छा रिकवर कर रहा था, तो सामने वाला व्यक्ति उस चीज़ को देख के दोस्तों मार्केट में आया था। लेकिन अब क्या कर रहा है, अब डीमेट अकाउंट को क्लोज कर रहा है, क्योंकि दोस्तों फिर से रेट हाइक कर दिए गए हैं। तो वो व्यक्ति सोच रहा है अब मैं मार्केट में नहीं रिस्क ले सकता क्योंकि मेरा एफडी में डबल से अच्छा रिटर्न मुझे मिलने लगा है, ठीक है, तो ये कारण। लेकिन डीमेट अकाउंट यहाँ पर ओपन होंगे और लॉन्ग टर्म में ये कंपनी अब हमको अच्छा रिटर्न देके जाएगी। फ्यूचर में इस कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो और हमें बढ़ते देखने को मिलेगा, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और इस Stock को अगर डीप मिलता है, आपको खरीदने का मौका मिलता है, एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है, तो सबको गेन करिएगा और पोर्टफोलियो में जगह दीजिएगा, ठीक है। तो ये था एक धमाकेदार आप लोगों के लिए अपडेट। तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।